हेलो बच्चों, स्वागत है आप सबका teaching with Vivek YouTube channel पर। आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा छः की गणित को, जिसका आज अभ्यास एक बी हम लोग सॉल्व करेंगे। इससे पहले अभ्यास एक ए को हम पूरी तरीके से कंप्लीट करा चुके हैं। जिसने वो वीडियो नहीं देखा है वो जाकर के ज़रूर देख लीजिएगा, आपको प्लेलिस्ट में वह वीडियो मिल जाएगा। तो आज हम लोग करेंगे अभ्यास एक बी। जब अब आप कक्षा छः की अभ्यास एक बी को खोलोगे, उसमें जो पहला प्रश्न होगा वह क्या रहेगा, फिल इन द ब्लैंक्स, यानी उसमें आपको खाली जगह भरने के लिए ऐसा बॉक्स बना होगा। चार ऑप्शन आपके सामने दिए होंगे, इनमें से कौन सा ऑप्शन आपके लिए करेक्ट होगा वो बताना है। तो देखो यहाँ पर क्या दे रखा है, चार, उसके बाद में पाँच, फिर छः, फिर सात, फिर आठ, यानी क्रम से बढ़ते हुए क्या है। यहाँ पर देखोगे तेईस, चौबीस, पच्चीस, तो पच्चीस के बाद क्या आ जाएगा, तो आप कहोगे यहाँ पर हम क्या भर देंगे, छब्बीस। क्या आ जाएगा, छब्बीस, यानी आपको जो सी ऑप्शन होगा वो करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बच्चों? चलो दूसरा प्रश्न देखेंगे। दूसरा प्रश्न है बच्चों, यहाँ पर भी आपको दूसरा प्रश्न में भी बॉक्स बना है, जिसमें भी आपको खाली जगह भरना है। क्या है, नौ, आठ, सात, छः, पाँच, उसके बाद में पैंतीस, पैंतीस से एक कम चौंतीस, चौंतीस से एक कम कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे तैंतीस, और तैंतीस से एक कम बत्तीस और एक कम इकतीस। तो यहाँ पर क्या फिल कर दोगे आप, तैंतीस हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन जो होगा वह करेक्ट हो जाएगा। आगे चलें अगले प्रश्न को। तीसरा प्रश्न है, तीसरे प्रश्न का का, इसमें क्या दे रखा है कि तेरह की अनुवर्ती प्राकृतिक संख्या है। तो देखो अनुवर्ती संख्या किसे कहते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे बच्चों कि अनुवर्ती संख्या किसे कहते हैं। जब भी कभी भी आपसे अनुवर्ती संख्या पूछी जाए तो आपको जो संख्या दे रखी होगी उसमें आपको एक जोड़ देना है। तो बताओ तेरह में आप एक जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे तेरह, यदि हम तेरह में एक जोड़ देंगे, तेरह में एक जोड़ देंगे कितना मिल जाएगा, तो चौदह। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, चौदह, यानी जो तीसरे नंबर पे तीसरा ऑप्शन जो हमारा होगा वह करेक्ट हो जाएगा। यानी तेरह की अनुवर्ती संख्या कितनी हो जाएगी, तो आप कहोगे चौदह हो जाएगी। क्लियर है भाई बच्चों? चलो जो भी आपको अनुवर्ती पूछेगा तो उसमें आपको हमेशा संख्या में एक प्लस कर देना है। क्लियर है? आगे बात करेंगे तीसरे का खा, इसमें दे रखा है सत्ताईस की पूर्ववर्ती प्राकृतिक संख्या है। जब आपसे पूछेगा पूर्ववर्ती, क्या जब आपसे पूछेगा पूर्ववर्ती तो जो संख्या दे रखी होगी, संख्या दे रखी होगी इसमें से आपको एक घटा देना है, यानी सत्ताईस में से हमको एक जब घटा देंगे तो कितना मिल जाएगा, तो आप कहोगे छब्बीस। कितना हो जाएगा, छब्बीस। ये छब्बीस हमारा आंसर हो जाएगा जो कि बी ऑप्शन में आपको दे रखा होगा। क्लियर है? जब भी आपसे पूर्ववर्ती पूछेगा तो जो संख्या दे रखी होगी उसमें से हम एक माइनस कर देंगे, जो आएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा।
तीसरे का गा, तीसरे का गा कह रहा है कि छः की पूर्ववर्ती प्राकृतिक संख्या है। तो देखो आपसे पूछा गया है पूर्ववर्ती संख्या, और जब भी पूर्ववर्ती संख्या पूछी जाए तो जो संख्या दे रखा होगा उसमें हम क्या करेंगे, माइनस एक कर देते हैं। जब भी पूर्ववर्ती पूछा जाए तो जो संख्या दे रखी उसमें से एक घटा देंगे, तो छः की पूर्ववर्ती संख्या क्या हो जाएगी, पाँच। यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आगे देखो पंद्रह की पूर्ववर्ती संख्या पूछा गया है, तीसरे का घा जो है तो पंद्रह की पूर्ववर्ती प्राकृतिक संख्या पूछा गया है, तो पंद्रह की पूर्ववर्ती संख्या क्या हो जाएगी, यानी संख्या में से हमको एक माइनस कर देना है, तो आंसर क्या मिल जाएगा, चौदह। तो पंद्रह की पूर्ववर्ती प्राकृतिक संख्या क्या हो जाएगी, चौदह, और यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आगे है प्रश्न नंबर चौथा, देखो क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से सत्य और असत्य को छांटिए। यहाँ पर सही और गलत ऑप्शन आपको बताना है। सबसे पहला दे रखा है एक सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या है, तो यह सत्य है कि असत्य है, तो आप कहोगे ये बात बिल्कुल सत्य है, यानी एक जो होगी वह सबसे छोटी प्राकृतिक संख्याएँ होती हैं। और सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या की बात करेंगे, जैसे यहाँ पर हम देखो बात करें प्राकृतिक संख्या क्या होती हैं, तो आप लिखोगे कहाँ से एक, फिर दो, तीन, चार, पाँच, और ऐसे चलता चला जाएगा कहाँ तक, तो आप कहोगे अनंत तक। कहाँ तक जाओगे, अनंत तक जाओगे। तो सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या क्या होगी, तो आप कहोगे एक, और एक से छोटी कोई भी प्राकृतिक संख्या नहीं होगी, यानी जीरो प्राकृतिक संख्या नहीं, कोई भी माइनस में आ जाएगी तो भी कहोगे ये प्राकृतिक संख्या नहीं। सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक होगी, उसके बाद दो, तीन, चार, ऐसे बढ़ता चला जाएगा कहाँ तक, अनंत तक। कहाँ तक जाएगा, अनंत तक। कोई भी, जैसे आपको पाँच तो पाँच से बड़ी संख्या छः हो जाएगी, छः से बड़ी सात हो जाएगी, सौ के बड़ी सौ एक हो जाएगी, है ना। तो सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या पूछेगा तो आप कहोगे अनंत है, और सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक है। तो अगला है दूसरा, देखो संख्या रेखा पर निरूपित किसी प्राकृतिक संख्या की दाहिनी ओर की संख्याएँ उससे छोटी होती हैं। तो देखो ये संख्या रेखा होती है, संख्या रेखा यहाँ पर हम जीरो मानेंगे, और इधर की तरफ यानी दाहिनी तरफ, दाहिनी तरफ और ये तरफ बाएँ तरफ। जब आप बाएँ जाओगे तो यहाँ पर माइनस संख्याएँ बढ़ेंगी, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, और जब दाहिनी तरफ जाओगे तो एक, दो, तीन, चार, ये दाहिनी तरफ जाओगे। तो देखो यहाँ कह रहा है कि संख्या रेखा पर निरूपित किसी प्राकृतिक संख्या की दाहिनी ओर, जब आप दाहिने यहाँ हो इसके दाहिनी ओर जाओगे दो, इस तरफ जाओगे तीन, और दाहिनी ओर जाओगे चार, तो दाहिनी ओर संख्याएँ सबसे छोटी होती हैं। तो देखो दाहिनी ओर की संख्याएँ छोटी, एक से संख्या दो बड़ी हो रही है, दो से तीन, तीन से चार, दाहिनी ओर जाओगे तो संख्याएँ बढ़ती हैं ना कि छोटी। यहाँ पर दे रखा है छोटी होती हैं, इसलिए ये ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन जो होगा वह असत्य हो जाएगा। क्लियर है। बड़ी क्रमागत संख्याएँ 102, 103 और 104 हैं। तो क्रमागत संख्याएँ क्या होंगी, जो क्रम से आएँ, क्या होंगी, क्रम से आएँ। जैसे 101 के बाद कौन सी आ रही है, 102, और 102 के बाद कौन आएगी, 103। तो यह भी आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है। चलो जीरो एक प्राकृतिक संख्या है, तो यह क्या हो जाएगा, असत्य हो जाएगा, यानी गलत होगा। जीरो प्राकृतिक संख्या नहीं है।
तेईस एक प्राकृतिक संख्या है तो यह भी सही होगा, तेईस प्राकृतिक संख्या है। प्राकृतिक संख्याओं में कोई संख्या सबसे बड़ी नहीं होती है, तो यह भी आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट होगा। ठीक है, आगे चलें। ठीक है, देखिए पांचवा क्वेश्चन क्या कह रहा है, नाइन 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 की अनुवर्ती संख्या ज्ञात करो। अनुवर्ती संख्या के लिए मैंने क्या बताया था कि अनुवर्ती संख्या जब निकालना होगा तो संख्या में आपको एक प्लस करना होगा। यहाँ देखो ये संख्या दे रखी है, संख्या आप लिख लोगे, ठीक है, इसमें एक प्लस कर दोगे यानी एक जोड़ेंगे, जोड़ोगे तो नौ में एक जोड़ोगे कितना हो गया दस, दस का एक, फिर यहाँ नौ में एक जोड़ोगे दस, दस का जीरो, यहाँ पर भी एक मिलेगा नौ, नौ दस एक, यहाँ पर भी जोड़ोगे नौ और एक दस, कितना हो जाएगा तो जी कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका दस हज़ार। चलो अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है इस संख्या की पूर्ववर्ती प्राकृतिक संख्या। जब भी पूर्ववर्ती संख्या निकालनी होगी तो हम क्या करेंगे, संख्या में से एक माइनस कर देंगे। संख्या जो भी लिखी है उसमें से हम क्या करेंगे, एक माइनस करेंगे। माइनस करके लिखोगे जी, एक में से एक गया जीरो, यहाँ पर भी जीरो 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 और एक, क्या हो जाएगा, एक माइनस करेंगे। पूर्ववर्ती संख्या निकालनी होगी तो एक माइनस कर देंगे। संख्या रेखा खींचिए, उस पर नौ तक की प्राकृतिक संख्याएं प्रदर्शित कीजिए। तो देखो संख्या रेखा आप खींचोगे, ये हो गई आपकी संख्या रेखा, बीच में क्या होगा जीरो, इस साइड में चलेंगे तो माइनस में माइनस का एक, माइनस का दो, माइनस का तीन, माइनस का चार, और जीरो से दाहिनी ओर जाओगे तो प्लस का एक, प्लस का दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। ठीक है, तो प्राकृतिक संख्याएं क्या होंगी, हमेशा प्लस में लेंगे। तो हमको संख्या रेखा किधर, केवल ये वाली देखना होगा, इधर वाली संख्याएं जो होंगी वो प्राकृतिक संख्याएं नहीं होंगी। तो ये हमारा आंसर होगा। चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या लिखिए तथा इसकी पूर्ववर्ती संख्या ज्ञात कीजिए। तो चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या क्या हो जाएगी, चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या, चार अंक हैं तो एक लिखोगे और तीन बार जीरो लगाएंगे, ये चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या हो गया। और इसकी पूर्ववर्ती निकालना है तो यह इसमें हम क्या एक माइनस कर देंगे, तो जीरो में से एक जाएगा नहीं, यहाँ लेंगे दस, दस में से एक गया तो नौ, यहाँ पर भी कितना बचेगा नौ, और यहाँ कितना बचेगा नौ, तो कितना आ जाएगा नौ सौ निन्यानवे। चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या लिखिए तथा इसकी पूर्ववर्ती संख्या ज्ञात कीजिए। तो चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या क्या हो जाएगी, तो आपको होगी एक हज़ार, उसमें से एक माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा नौ सौ निन्यानवे। क्लियर है।
अगला प्रश्न है, छः अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या लिखिए। तो जब बड़ी से बड़ी संख्या पूछेगा कितने अंकों की है, छः अंकों की, तो आप छः बार नौ लिखोगे। कितनी बार? छः बार नौ लिखोगे। ये हो गई छः अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या। और इसकी जब अनुवर्ती पूछेगा तो इसका मतलब है संख्या में एक प्लस कर देंगे। क्या? संख्या में एक प्लस कर देंगे। तो नौ में एक जोड़ोगे दस, दस का जीरो, दस का जीरो, यहाँ पर भी दस का जीरो, दस का जीरो, दस का जीरो और ये दस। छः अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या और इसकी अनुवर्ती संख्या आपके सामने ये हो जाएगी। ये हमारा क्या हो जाएगा? आंसर होगा। क्लियर है? ठीक है, ओके, चलो ठीक है।